वेलकम बच्चों, आज हम तर्कशास्त्र में एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, तर्क वाक्यों का पारंपरिक वर्गीकरण। ये वर्गीकरण पढ़ने से पहले एक बार मैं दोबारा आपको बता देती हूँ कि तर्क वाक्य क्या है। पहले भी बता चुकी हूँ मैं कि तर्क वाक्य जो है युक्ति की एक इकाई है। किसी युक्ति के आधार वाक्य और निष्कर्ष दोनों ही तर्क वाक्य होते हैं। सभी तर्क वाक्य वे वाक्य हैं जिनमें शब्द जो काम में लिए गए हैं, जो पद काम में लिए गए हैं, वो सार्थक रूप से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। इसमें एक उद्देश्य होता है, एक विधेय और एक संयोजन। परंतु हर वाक्य जो है वो तर्क वाक्य नहीं होता। तर्क वाक्य केवल सूचनात्मक और तथ्यात्मक वाक्य ही होते हैं। प्रश्नवाचक हो या आज्ञा सूचक हो या संवेगात्मक वाक्य हो, ये तर्क वाक्य की श्रेणी में नहीं आते हैं। क्यों नहीं आते हैं कि तर्क वाक्य सत्य या असत्य हो सकते हैं, निश्चित या संशयपूर्ण हो सकते हैं, परंतु प्रश्नवाचक, विस्मयबोधक या आज्ञाबोधक वाक्य जो है सत्य या असत्य नहीं होते हैं। जैसे जब कोई कहे कि कितना सुंदर है इंद्रधनुष, तो इस वाक्य की सत्यता या असत्यता के विषय में कोई प्रश्न ही नहीं करता। इसका कारण यह है कि यह वाक्य केवल किसी की भावना को अभिव्यक्त कर रहा है। इसी तरह एक दूसरा उदाहरण ले कि पिता पुत्र को आदेश देता है टीवी बंद करो, तो इस वाक्य का भी कोई सत्यता मूल्य नहीं है। यह एक प्रकार का आदेश है जिसका पालन हमें करना ही करना है। यह सत्य या असत्य नहीं हो सकता। प्रश्न भी पूछे जाते हैं, आज्ञा दी जाती है, विस्मय प्रकट किया जाता है, परंतु इन्हें सत्य और असत्य हम नहीं मान सकते। केवल तथ्यात्मक वाक्य ही सत्य या असत्य होते हैं। ठीक है। अब यदि तर्क वाक्य तथ्यों का सही रूप से निरूपण नहीं करे तो वो गलत होगा। तथ्यों का सही निरूपण करने वाले तर्क वाक्य ही सत्य होते हैं। काल्पनिक वाक्य जैसे हैं, मिथक वाक्य भी हैं, ये सत्य या असत्य माने जाने के तर्क वाक्य, सत्य असत्य माने जाने के कारण ही ये तर्क वाक्य कहलाते हैं। जैसे राम ने रावण का वध किया, ये एक तर्क वाक्य है क्योंकि इसे सत्य माना गया है। पद्मी एक सुंदर महिला भी थी, तो ये भी एक तर्क वाक्य है क्योंकि इसे सत्य माना गया है। परंतु अगर हम यह कहें कि एक्स सुंदर है तो यह तर्क वाक्य नहीं है क्योंकि यह सत्य या असत्य नहीं है। अतः तर्क वाक्य हमेशा सत्यता या असत्यता की श्रेणी में ही रखे जा सकते हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं तर्क वाक्यों का वर्गीकरण।
पारंपरिक तर्कशास्त्रियों ने क्या किया है कि तर्क वाक्यों को दो समूहों में विभाजित किया है। वे कहते हैं कि तर्क वाक्य के दो रूप हैं। एक प्रकार के तर्क वाक्य निरपेक्ष कहलाते हैं, जिन्हें हम categorical proposition कहते हैं। दूसरे कंपाउंड प्रपोजिशन अर्थात मिश्र तर्क वाक्य। अब कोई भी तर्क वाक्य या तो निरपेक्ष होगा या फिर मिश्र होगा। अब आधुनिक तर्कशास्त्रियों ने तर्क वाक्यों का जो विभाजन किया है वो चार रूपों में किया है। ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे निरपेक्ष तर्क वाक्य की, जिसे हम categorical proposition कहते हैं। निरपेक्ष तर्क वाक्य वे तर्क वाक्य होते हैं जिन्हें तर्क करते समय हम एक निश्चित आकार में प्रयुक्त करते हैं और जो किसी अन्य पर आश्रित भी नहीं होते। इन तर्कवाक्यों में उद्देश्य और विधेय का जो संबंध है किसी शर्त पर आधारित नहीं होता, होता ही नहीं है। उद्देश्य पद के लिए विधेय का भाव या निषेध बिना शर्त के होता है। जैसे सभी मनुष्य मरणशील हैं, यह कुर्सी गोल है, ये सारे तर्कवाक्य निरपेक्ष तर्कवाक्य कहलाएँगे। ठीक है, अब निरपेक्ष तर्कवाक्यों को उन्होंने चार रूपों में या चार वर्गों में रखा है। सबसे पहला है सार्वभौमिक तर्कवाक्य। अब इनके मानक आकार भी इन्होंने बताए हैं। सार्वभौमिक तर्कवाक्य का मानक आकार इन्होंने ए दिया है और यह सार्वभौमिक तर्कवाक्य जो है इसमें हम यह पढ़ेंगे कि इसमें एक उद्देश्य पद है और एक विधेय पद है। तो जो उद्देश्य पद है वो सभी व्यक्तियों के वर्ग की बात करता है और विधेय पद सभी विधेयात्मक विशेषताओं के वर्ग को सूचित करता है। ठीक है, जैसे एक एग्जाम्पल है, सभी मनुष्य मरणशील हैं। अब इसमें जो मनुष्य शब्द है ये है आपका सब्जेक्ट यानी उद्देश्य, और मरणशील शब्द जो है ये है आपका प्रेडिकेट। तो इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लिखेंगे ऑल एस is P, यानी सभी एस पी हैं। इस वाक्य को हम ए तर्क वाक्य या सार्वभौमिक सकारात्मक तर्क वाक्य कहेंगे। ठीक है, दूसरा है सार्वभौमिक नकारात्मक, जिसका मानक आकार है ई। जैसे कोई मछली स्तनधारी नहीं है।
यानी मछली शब्द जो है वो सब्जेक्ट है, स्तनधारी जो है विधेय पद है। तो इसमें कहा गया है कि मछलियों का जो वर्ग है वो स्तनधारी के समूह से अलग है। ठीक है, ये जब आगे हम प्रैक्टिकल में वेन डायग्राम में इनको और हम अच्छे से समझेंगे। अभी हम केवल निरपेक्ष तर्क वाक्यों के मानक आकार को ही समझ रहे हैं। ठीक है, तीसरा है अंशव्यापी सकारात्मक तर्क वाक्य। इसका मानक आकार है आई, यानी उदाहरण इसका जैसे है कि कुछ लड़कियाँ सुंदर होती हैं, यानी इस तर्क वाक्य में कम से कम एक व्यक्ति की सकारात्मक रूप से या एक व्यक्ति का भाव विधानात्मक समर्थन किया जा रहा है, विधान किया जा रहा है। ठीक है, यानी कुछ लड़कियाँ सुंदर होती है, यानी सुंदरता का जो प्रत्यय है ये विधेय है, तर्क वाक्य है, ये इस वाक्य का विधेय पद है और लड़कियाँ जो है सब्जेक्ट पद है, यानी उद्देश्य पद है। तो इसमें कुछ व्यक्ति यानी कम से कम एक व्यक्ति का हम भावनात्मक रूप से समर्थन कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है अंशव्यापी निषेधात्मक तर्क वाक्य। इसका मानक आकार है ओ। इसका एग्जाम्पल जैसे है कि जैसे हमने अभी अंशव्यापी सकारात्मक में पढ़ा कि आई तर्क वाक्य, उसका एग्जाम्पल हमने लिया कि कुछ लड़कियाँ सुंदर होती हैं। ठीक है, इसके विपरीत ही ओ तर्क वाक्य है जिसमें हम ये कह सकते हैं कि कुछ लड़कियाँ सुंदर नहीं होती। ठीक है, तो इसमें हम कम से कम एक ऐसी लड़की की बात कर रहे हैं जिसमें सुंदरता का गुण नहीं है। जहाँ पर कुछ यानी सम शब्द आए तो इसका मतलब है कि ये अंशव्यापी नकारात्मक तर्क वाक्य है। ये चार निरपेक्ष या निरुपाधिक या कैटेगरिकल तर्क वाक्य कहलाते हैं। ठीक है, इसको हम आगे नेक्स्ट चैप्टर में डायग्राम से समझेंगे। अब ये सभी तर्क वाक्य जो हैं ए ई आई ओ, ये सभी आकार में समान हैं और ये सभी उद्देश्य विधेय आकार सब्जेक्ट प्रेडिकेट फॉर्म में ही हैं। सभी पारंपरिक तर्कशास्त्रियों ने क्या किया है कि निरपेक्ष वाक्यों की को इसी एक व्यवस्था में माना है। वे कहते हैं कि किसी निरपेक्ष तर्क वाक्य के तीन मुख्य अंग होते हैं, उद्देश्य पद, विधेय पद और संयोजक। सभी एस और पी हैं, सभी एस पी हैं में एस उद्देश्य पद है, पी विधेय पद है और है संयोजक पद है। एस और पी दोनों संज्ञात्मक शब्दों में और वर्गों को संज्ञात्मक शब्दों को भी दर्शाते हैं और वर्ग को यानी क्लास को भी दर्शाते हैं। अब क्लास या वर्ग का क्या मतलब है? क्लास का मतलब है समान गुण रखने वाली वस्तुओं का समूह, यानी एक ही जाति के सामान्य तत्व को हम वर्ग कहते हैं। ठीक है, आज हम इतना ही करेंगे। Thank you.